Hello everyone, last week JEE main का result आया और इस बार का result काफ़ी इंटरेस्टिंग और alarming है। अगले कुछ मिनटों में ये समझते हैं कि ऐसा क्या है इस बार के result में जिसे हर एक स्टूडेंट को डेफिनेटली समझना चाहिए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस डाटा पे। ये डाटा है कि कितने बच्चे अपीयर हुए थे इस बार के JEE MAIN के एग्जाम में, बट इससे पहले ये जानिए कि पिछले साल that is 2023 उसमें अपीयर हुए थे ऑलमोस्ट 11 लाख बच्चे। इस बार अगर आप फोकस करें तो जो यूनिक कैंडिडेट हैं उनकी संख्या हो गई है 14 लाख, सीधे लगभग 3 लाख बच्चों का जंप। आगे बढ़ते हैं और अब आ जाते हैं एक इंटरेस्टिंग बात पे, जहां से हर एक बच्चे परेशान घूम रहे हैं कि एक्चुअल में इस बार का जो Cut-off गया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा है। अगर आप इस बार के Cut-off को देखेंगे तो जनरल कैटेगरी के लिए वो Cut-off है 93 परसेंटाइल। पिछले बार अगर हम बात करें तो ये परसेंटाइल अप्रॉक्सीमेटली 90 टू 91 के बीच में गई थी, ऑलमोस्ट 3 परसेंटाइल का जंप, और 3 परसेंटाइल का मतलब अच्छा खासा रैंक में डिफरेंस बन जाता है। सिमिलरली अगर आप बाकी कैटेगरीज में भी देखेंगे तो वैल्यूज़ काफ़ी बढ़ी हुई है, लगभग 3 से 4 परसेंटाइल ऑलमोस्ट हर कैटेगरी में जंप दिखा है। अब चलिए अब बात कर लेते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे। ये डाटा इकट्ठा हमने काफ़ी बच्चों से फीडबैक लेने के बाद किया है और यही कारण है कि हम थोड़ा वीडियो लेट भी बना रहे हैं सो that ये डाटा जितना हो सके उतना जेन्युइन रहे। अभी हम बात करने वाले हैं कितने marks पे कितना परसेंटाइल बना, और ये एक रेंज में हम बात करें क्योंकि अलग-अलग दिन के पेपर का डाटा थोड़ा अलग-अलग है। 99 परसेंटाइल बनी है ऑलमोस्ट 190 से 215 marks पे, एक हाइयर एंड में ये marks है। बट जैसे जैसे आप नीचे जाते हैं marks में डिफरेंस जो है वो उतना ज़्यादा नहीं है। 98 परसेंटाइल पे बनी है एग्जैक्टली 170 से 195 marks तक के बच्चों को 98 परसेंटाइल मिला है। 97 परसेंटाइल बना है 150 से 180 marks तक, 96 परसेंटाइल 140 से 170 के बीच में, 95 परसेंटाइल 130 से 160 के बीच में, 94 के लिए ऑलमोस्ट 150 से 155 marks लाने पड़े बच्चों को। और जिस Cut-off की बात हो रही है जनरल कैटेगरी की वो 120 से 150 marks तक गया है। 150 marks तक Cut-off गया है, जो डेफिनेटली alarming है। ये वैल्यू पिछले कुछ सालों से लगभग 20, 25, 30 नंबर बढ़ी हुई है। आगे बढ़ते हैं, और भी डाटा हमारे पास है कि कितने परसेंटाइल पे कितना रैंक बना है। तो सबसे पहले देख लें यहाँ पे 99.9 परसेंटाइल रहेगा, 99.9 पे ऑलमोस्ट 1700 रैंक बनी है, 99.8 पे 3300 रैंक बनी है। 5000 रैंक लाने के लिए आपको 99.7 परसेंटाइल लाना पड़ा होगा। 99.6 पे 6500 रैंक बनी है, 99.5 पे 8000 रैंक बनी है, 99.4 पे 9700 है, 11000 99.3 पे। और इस तरह से अगर आप 99 परसेंटाइल रहते हैं, that is just शुरू के 1 परसेंटाइल पे, ये वैल्यू 16000 रैंक बनी।
सोलह हज़ार बनी है, टोटल बच्चे चौदह लाख के आसपास थे, तो आप ऐसा सोच रहे होंगे कि चौदह हज़ार के आसपास बननी चाहिए, बट बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो सेम रैंक पे भी होते हैं एज और बाकी सारे क्राइटेरिया के हिसाब से। 98.5 परसेंटाइल अगर है आपके तो आपकी रैंक तेईस हज़ार तक चली गई है। 98 परसेंटाइल पे 31,000 पर रैंक गई है, 97 पे 46,000 तक चली गई है। मतलब ऑन एन एवरेज अगर हम आई टीज़ और एन आई टीज़ के सीट्स को मिला लें तो चालीस पचास हज़ार तक के रैंक तक की बच्चों को ये सीट मिलती है। तो 97 परसेंटाइल तक कहानी मोर और लेस लग रही है, ख़त्म हो जाएगी। 96, 61,000, 95 पे तो 76,000 बात चली गई है। अब ज़रा समझने की कोशिश करते हैं कि इतना बड़ा शिफ्ट कैसे आया। एक्चुअल में ये बड़ा शिफ्ट है। देखिए, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एस्पिरेंट्स बहुत ज़्यादा थे। आपने देखा लगभग तीन लाख बच्चे ज़्यादा अपीयर हुए थे इस बार, which is definitely a high number. इस बार आप बात समझिए, जो डिलीटेड पोर्शन रहे हैं वो JEE MAIN और नीट में काफ़ी सेम रहे हैं। तो हमारा पास जितना डाटा आया है, अच्छे खासे बच्चे नीट वाले भी इस बार JEE MAIN में अपीयर हुए हैं, तो संख्या काफ़ी बड़ी हो गई है, जिसके कारण डेफिनेटली कॉम्पिटिटिव सेंस में काफ़ी आगे बात पहुंची है। और इसलिए आपको दिख रहा है कि परसेंटाइल वर्सेस marks एक्सपेक्टेशन से काफ़ी अलग है। सीरियस एस्पिरेंट्स धीरे धीरे बढ़ते जा रही है। आपको समझना पड़ेगा कि JEE is getting more and more competitive. इसलिए अगर आप सिंसियर नहीं हैं यहाँ पे, अगर आप हाईली फोकस नहीं हैं, अगर आप बहुत ही प्रॉपर वे में टेस्ट नहीं देते हैं, उसका एनालिसिस नहीं करते हैं, एक हाई स्कोरिंग माइंडसेट के साथ काम नहीं करते हैं, तो एवरेज और बिलो एवरेज के लिए JEE MAIN अब सिस्टम बहुत ही टफ होते जा रहा है। पेपर काफ़ी आसान रहा इस बार, कुछ पार्ट डिलीटेड भी रहा था। फैक्चुअल क्वेश्चंस जो पहले ज़्यादा आया करते थे अब वैसे काफ़ी कम है। सिंपल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सिंपल कॉन्सेप्ट और उसके एप्लीकेशन वाले क्वेश्चंस हैं। जिन बच्चों ने ये काम अच्छे से किया होगा उन्होंने अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं। मतलब सीधी सीधी बात यह है कि पिछले बार तक जब जैसे 50% टाइप मार्क्स स्कोर करने को मोर और लेस ठीक कंसिडर किया करते थे, अब एवरेज बच्चे भी 50% मार्क्स आसानी से स्कोर कर ले रहे हैं। अब फाइनल पॉइंट्स स्टूडेंट्स के लिए कुछ सजेशन है हमारे एंड से। भाई JEE MAIN जैसे एग्ज़ाम को अगर आप अच्छे से टारगेट कर रहे हैं, सबसे पहले ये समझिए कि उस एग्ज़ाम की ज़रूरत क्या है। उस एग्ज़ाम को अच्छे से समझिए। वो एग्ज़ाम अब जो आपसे चाहता है वो थोड़ा अलग है। जेईई एडवांस की स्ट्रैटेजी बिल्कुल अलग है JEE MAIN से। JEE MAIN में आजकल simple formula based logical application, simple simple application based questions आ रहे हैं, जो अगर आप basic to just above basic level पे कॉन्सेप्ट्स की अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं और रेगुलर रिवीजन करते हैं, सिलेबस का अच्छा कमांड होता है आपके पास, तो आप डेफिनेटली वो क्वेश्चंस बना देंगे। बहुत ही हाई फाई टाइप के सवाल बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। सिलेबस कवरेज अब काफ़ी मैटर करता है आपके लिए, मतलब क्योंकि देखिए अगर आप क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो क्वेश्चंस डेफिनेटली बच्चे बना ले रहे हैं, तो हाई स्कोरिंग के लिए अब आपको ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे और उनको सही करने पड़ेंगे। इसलिए अब वो सारी बातों को भूल जाइए कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है, थोड़ा करिए ज़्यादा नहीं, सारी चीज़ों को मैक्सिमम सिलेबस को कवर करने की कोशिश करिए, जल्दी करने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करिए, सो दैट आप बहुत सारे टेस्ट दे के अपने आप को काफ़ी एक्यूरेट बना पाएँ और हाई स्कोर कर पाएँ। और ध्यान रखिए 180 इज़ द न्यू 150। पहले जो 150 का माइंडसेट हुआ करता था कि 150 पे 96, 97 टाइप परसेंटाइल भी आ जाती थी, अब आप देख रहे हैं इस बार 150 पे तो बच्चे बस अपने Cut-Off को ही क्रॉस कर पाएँ। सो, अब पिछले साल तक या उससे पिछले साल तक जो 150 का माइंडसेट हुआ करता था, अब वो 180 हो गया। ऑन एन एवरेज 30 marks का जंप हर परसेंटाइल पार्ट पे दिखा है। तो एक हाई स्कोरिंग सेट के साथ JEE MAIN को सोचा करिए और आप जो टेस्ट देते हैं टेस्ट को इस तरह से अटेम्प्ट करें, उसके marks का माइंडसेट ऐसा बनाएं कि आप 180 प्लस को डेफिनेटली टारगेट कर रहे हैं, just to be safe in terms of a good N I Ts in JEE main. All the very best to every aspirant. उम्मीद करते हैं कि आपने कुछ बातें समझी होंगी। आगे हम काफ़ी डिटेल में बात करेंगे और काफ़ी वीडियोस लेके आएंगे कि कैसे JEE MAIN जैसे एग्ज़ाम और जेईई एडवांस जैसे एग्ज़ाम में सुपरमेसी हासिल कर सकें। Thank you very much, all the very best.